नमस्ते गाइस, और आज की फाइट वीडियो में सबसे पहले बात करते हैं Charles Oliveira के कोच डिएगो लिमा ने क्या कहा Charles Oliveira की नेक्स्ट फाइट के बारे में। तो डिएगो लिमा का यह कहना है कि ये कंप्लीट सेंस बनाता है कि लाइट वेट चैंपियन Islam Makhachev की नेक्स्ट फाइट Charles Oliveira के साथ हो। Charles Oliveira इस लाइट वेट डिवीजन में नंबर वन स्पॉट पर है, जिधर उसने सारे टॉप फाइव फाइटर्स को हरा दिया है, और यही रीजन है कि Islam Makhachev की किसी और फाइटर के साथ फाइट होना कोई लॉजिक नहीं बनाता है except for Charles Oliveira. Diego Lima ने कहा कि Charles Oliveira के लिए रीमैच लेने की बात नहीं है, बट लॉजिकली भी Charles Oliveira ही डिजर्व करता है नेक्स्ट टाइटल शॉट। अब Charles Oliveira की बात लगी थी तो आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में बात करते हैं लाइट वेट चैंपियन Islam Makhachev के रीसेंट इंटरव्यूज के बारे में। तो रिसेंटली Islam Makhachev की दो वीडियोस निकल के आ रही हैं जिधर उसने बात की है Charles Oliveira, Dustin Poirier, Justin Gaethje और अलेक्जेंडर वोल्कानोव्स्की के बारे में। तो according to the first video Islam Makhachev का यह कहना है कि वो पर्सनली ज्यादा इंटरेस्टेड है डस्टिन पोरिये से फाइट करने के लिए rather than Charles Oliveira. Islam Makhachev ने कहा कि अभी उसके नेक्स्ट ओपोनेंट के बारे में कुछ भी कंफर्म नहीं है कि वो अपनी नेक्स्ट फाइट Charles Oliveira के साथ करने वाला है या फिर winner of Dustin Poirier and Justin Gaethje. Dustin Poirier और जस्टिन गेची की फाइट के बाद ही UFC डिसाइड करने वाली है कि उसकी फाइट किसके साथ होगी। इसके बाद जब Islam Makhachev से यह पूछा गया कि पर्सनली वो क्या चाहता है कि वो कौन से फाइटर के साथ फाइट करे, Charles Oliveira के साथ रीमैच या फिर winner of Dustin Poirier and Justin Gaethje, जिसका रिप्लाई देते हुए Islam Makhachev ने कहा कि ऑफकोर्स वो चाहता है कि वो न्यू ओपोनेंट के साथ फाइट करे। बट इसी के साथ Islam Makhachev ने यह भी कहा कि अभी अगर Charles Oliveira की उसके साथ फाइट नहीं हुई तो काफी लोग ये कहने वाले हैं कि वो Charles Oliveira की फाइट को अवॉइड कर रहा है, बट रियलिटी में वो कभी भी अपने ओपोनेंट्स को चूज नहीं करता, बल्कि UFC उसे जिस ओपोनेंट के साथ फाइट करने को बोलती है वो उसी ओपोनेंट के साथ फाइट करता है। इसके बाद Islam Makhachev से यह पूछा गया कि उसके लिए कौन सा फाइटर रियल चैलेंज हो सकता है एक्सेप्ट फॉर Beneil Dariush, तो Islam Makhachev का यह कहना था कि उसे लगता है कि डस्टिन पोरिये उसका एक रियल चैलेंज हो सकता है, बट अभी कुछ भी कंफर्म नहीं है और Beneil Dariush के हारने की वजह से सब कुछ अपसाइड डाउन हो गया है।
Оливейра выиграл. Посмотрим. Я пока не могу точно сказать, будет ли он следующий, но будем ждать сейчас. Подерутся Гейджи и Порье. Уже UFC решит. Говорит, что там я как-то, если Оливейру не поставить, что я как-то там избегал или что-то. Ну, я нигде я не выбираю этих боев. Кого руководство решит, того и поставит следующим.
और अब बात करते हैं Islam Makhachev की सेकंड वीडियो के बारे में, जिधर उसने बात की है Charles Oliveira और अलेक्जेंडर वोल्कानोव्स्की के बारे में। तो Islam Makhachev से यह पूछा गया कि उसे क्या लगता है कि Charles Oliveira अपनी फर्स्ट फाइट के कंपैरिजन में ज्यादा बेटर फाइट करेगा, तो इसी का रिप्लाई देते हुए Islam Makhachev ने कहा कि उसे नहीं लगता कि Charles Oliveira कुछ भी कर सकता है, वो बाकी फाइटर्स की तरह Charles Oliveira की ग्रैपलिंग से जरा भी नहीं डरता और वो इजीली Charles Oliveira को कभी भी ग्राउंड में लेके जा सकता है।
Оливейра для тебя сможет в Составить большую конкуренцию, чем это было в первом поединке.
Я не думаю, что он сможет что-то сделать. То же самое у него, и он, я его грэпплинга не боюсь, как остальные бойцы, и я могу его в любой момент переводить.
इसके बाद इस्लाम महाचेव से पूछा गया कि क्या अलेक्जेंडर वोल्केनोव्स्की एक ज्यादा डेंजरस ओपोनेंट है, जिसका रिप्लाई देते हुए इस्लाम महाचेव ने कहा कि अलेक्जेंडर वोल्केनोव्स्की भी सेम है। अगर UFC उसे अलेक्जेंडर वोल्केनोव्स्की के साथ रीमैच फाइट का ऑफर करती है तो वो ग्लैडली इस ऑफर को एक्सेप्ट करने वाला है।
Волкановски это более опасный соперник?
Волкановски тоже такой же. Если даже предложат Волкановски, я с радостью подерусь реванш с Волкановски.
According to you guys, Islam Makhachev के लिए कौन सा ओपोनेंट सबसे ज्यादा डेंजरस है, Charles Oliveira या फिर Alexander Volkanovski? Let me know in the comments. आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो एक फाइट अपडेट है फ्लाईवेट डिवीजन को लेकर। तो रिसेंटली UFC ने काइकारा फ्रांस और मैनुअल केप की फाइट सेट की है और ये फाइट होगी सितंबर 9 को। आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में बात करते हैं शॉन ओमेली ने क्या कहा Conor McGregor के बारे में। तो शॉन ओमेली का यह कहना है कि वो Conor McGregor versus Charles Oliveira की फाइट देखने में ज्यादा इंटरेस्टेड है rather than Conor McGregor versus Michael Chandler के। तो शॉन ओमेली ने कहा कि वो Conor McGregor versus Charles Oliveira की फाइट देखने में ऑल इन है। वैसे तो वो इंटरेस्टेड है कॉनर की किसी भी फाइटर के साथ फाइट देखने में, बट अगर कॉनर की Charles Oliveira के साथ फाइट होती है तो वो काफी इंसेन फाइट है। Conor McGregor versus Michael Chandler की फाइट भी एक काफी इंटरेस्टिंग फाइट है और वो भी उस फाइट को देखने में काफी इंटरेस्टेड है, बट अगर उसे चॉइस दी जाए तो वो पिक करेगा Conor McGregor versus Charles Oliveira की फाइट। इसी के बाद शॉन ओमेली ने अपनी फाइट को प्रमोट करते हुए एक वीडियो भी अपलोड की जिधर उसने अपने सपोर्टर्स को फैंस बोला, बट जब उसने एल्जमेन स्टर्लिंग की बात की तो फिर उसने एल्जमेन स्टर्लिंग का फैन बोला। इस वीडियो में बेसिकली शॉन ओमेली एल्जमेन स्टर्लिंग को ट्रोल कर रहा है कि एल्जमेन स्टर्लिंग का सिर्फ एक फैन है, वेयरएज उसके मल्टीपल फैंस हैं।
What's up, Sugar Show fans? What's up, Aljo's fan? UFC Boston tickets are on sale. Make sure you guys get them while you can.
तो इसी चीज का रिप्लाई देते हुए एल्जमेन स्टर्लिंग ने ट्वीट किया कि वो बुरी तरह से शॉन ओमेली को स्मैश करने वाला है। अब इसके बाद एल्जमेन स्टर्लिंग ने एक फनी पिक शेयर की जिसके कैप्शन में एल्जमेन स्टर्लिंग ने कहा कि वो माइकल चैंडलर की तरह फील कर रहा है इतने सारे चिल्ड्रन को अडॉप्ट करते हुए, और 19 अगस्त को वो एक स्पॉइल्ड ब्रैड किड को भी ऐड करने वाला है फैमिली में, यानी कि 19 अगस्त को वो शॉन ओमेली को भी ऐड करने वाला है। आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में बात करते हैं Khamzat Chimaev के ट्विन के बारे में। तो रिसेंटली एक फाइटर काफी ज्यादा वायरल हो रहा है जिसको Khamzat Chimaev का ट्विन बोला जा रहा है। ये फाइटर Khamzat Chimaev से काफी ज्यादा मिलता जुलता है। इनफैक्ट इस फाइटर का नाम भी Khamzat बोर्स मायव है, तो ऑलमोस्ट ये फाइटर का नाम भी सेम है और ये फाइटर भी अनडिफीटेड है 4-0 के रिकॉर्ड से। ये फाइटर भी Khamzat Chimaev की तरह चेचन है और Khamzat Chimaev भी Khamzat Chimaev की तरह एक्सट्रीमली डेंजरस फाइटर है। रिसेंटली Khamzat Chimaev ने भी अपने इंस्टाग्राम में इस फाइटर Khamzat Chimaev की स्टोरी अपलोड की थी और इसी के साथ Khamzat Chimaev ने भी रिएक्ट किया उसके कंपैरिजन विद Khamzat Chimaev. तो Khamzat Chimaev ने बेसिकली कहा कि वो भी Khamzat Chimaev की तरह सेम या फिर उससे भी बड़ा फाइटर बनना चाहता है। अभी Khamzat Chimaev का रिकॉर्ड 4-0 का है जिधर उसने अपने सारे ही फाइट्स को फर्स्ट राउंड में फिनिश किया है। So let's see UFC Khamzat Chimaev को कब साइन करती है।
आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो एक अपडेट है मार्विन विटोरी को लेकर। तो मार्विन विटोरी ने रिसेंटली एक इंस्टाग्राम पोस्ट किया जिधर उसने ये कहा कि वो स्टिल एक लाइन है जिसका स्पिरिट ब्रेक नहीं हुआ है और वो प्रॉमिस करता है कि वो अपना कमबैक एक स्ट्रॉन्ग कमबैक करेगा। So that's it for today guys. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please make sure to like and subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।